Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बन के देखिए। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब नेक्स्ट फंदा भी हमने सीधा बुन लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे। अब नेक्स्ट हमारा चार फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा पीछे करेंगे। फिर नेक्स्ट चार फंदों में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए एक फंदा आगे करेंगे, फिर देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ के सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस तरीके से एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदे को सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में सेम प्रोसेस रिपीट होगा। इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा, इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे, फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे। तो देखिए ये चार फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे।
ये देखिए चार फंदे उल्टे आ गए, फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए एक फंदा आगे करना है और ऐसे स्पेस में आएंगे। फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा। इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर देखिए सिलाई वाला फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा। इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक और दो, इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। एक बुना हुआ फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनना है। दो का एक कर लेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे। ये देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, नेक्स्ट चार फंदे सीधे आएंगे। देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो चार फंदे उल्टे हैं ये बैक साइड से हमारे सीधे आएंगे। एक, दो, तीन, चार, फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं। ये देखिए एक बुना हुआ फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, दो का एक कर लेना है, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो।
पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए चार फंदों में पैटर्न आएगा, फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट देखिए इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर चार फंदों में पैटर्न आएगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है, एक फंदा बनाना है और फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करना है, फिर नेक्स्ट दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट दो का एक करेंगे, एक बुना हुआ फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनना है। फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा अपनी साइड, लास्ट में दो फंदे उल्टे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे।
धागा पीछे। नेक्स्ट देखिए चार फंदों में पैटर्न आएगा। पहला फंदा आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, सेकंड होल में सिलाई डालनी है, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनना है। फिर सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे। फिर नेक्स्ट पैटर्न आएगा, पहला फंदा आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। नेक्स्ट देखिए सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट भी देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा आ जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक बुना हुआ फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनना है। फिर नेक्स्ट दो का एक करना है, फिर नेक्स्ट दो का एक करेंगे, फिर नेक्स्ट दो का एक करेंगे, धागा पीछे, नेक्स्ट चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। फिर दो का एक कर लेना है, फिर नेक्स्ट दो का एक होगा, फिर दो का एक, फिर दो का एक, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। अब देखिए जो ये चार फंदे हैं पैटर्न वाले, ये उल्टे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे और जो ये चार फंदे उल्टे हैं ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए ये जो चार उल्टे फंदे हैं यहाँ पे हमारे ये पैटर्न वाले फंदे शिफ्ट हो जाएंगे। अब देखिए नेक्स्ट जो ये हमारे चार उल्टे फंदे हैं यहाँ पर हमारा ये पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए पहला फंदा आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और इस तरीके से एक फंदा बनाएंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए ये फंदा आगे कर लेना है, फिर स्पेस में देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। तो देखिए इन चार फंदों पे हमारा पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट ये चार पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, इन फंदों को हमें उल्टा बुनना है। एक, दो, तीन, चार। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो गया। पैटर्न वाले फंदों के ऊपर उल्टे फंदे आ गए और उल्टे फंदों के ऊपर हमारा ये पैटर्न आ गया। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, धागा पीछे करेंगे, पहला फंदा आगे कर लेना है और देखिए ऐसे स्पेस में फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे को आगे करेंगे, ऐसे सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमारे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। इन पैटर्न वाले फंदों के ऊपर चार फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट के दो फंदे सीधे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट और शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें।
कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.